Assalamu alaikum. Hope so you will be perfectly good in health. Here is Ma'am Sania with maths class. So open page number 44 of your book. Exercise 3.2, question number 2. Express the following rational numbers in terminating decimals. आपने rational numbers आपको दिए हुए हैं, ठीक है। आपने इनको क्या करना है, टर्मिनेटिंग डेसिमल्स में चेंज करना है, ठीक है। अब टर्मिनेटिंग डेसिमल्स क्या होते हैं, पहले मैं आपको ये क्लियर कर देती हूँ। सो टर्मिनेटिंग डेसिमल्स क्या होते हैं? Decimals in which the number of digits after the decimal point is finite. Finite means limited. के टर्मिनेटिंग डेसिमल्स वो डेसिमल्स होते हैं जिसमें डेसिमल पॉइंट के बाद, मीन्स ये पॉइंट है, ठीक है, इसके बाद ये जो नंबर्स होते हैं ये लिमिटेड होते हैं, ये फिनिट होते हैं। हमें पता है कि अब इसके बाद ये मज़ीद डिवाइड नहीं हो सकता, ठीक है, कि जब ये डिवीजन के बाद देखें एंड पे ज़ीरो आ गया, ठीक है, it means अब ये डेसिमल पॉइंट के बाद ये जो नेक्स्ट नंबर्स हैं ये लिमिटेड हैं, ये फिनिट हैं। अब हमें पता है कि ये आगे डिवाइड नहीं हो सकता, तो इन नंबर्स को, इन डेसिमल्स को सॉरी क्या कहते हैं, टर्मिनेटिंग डेसिमल्स, ठीक है। पेज नंबर 39 पे इसकी डेफिनेशन है, a decimal in which the number of digits after the decimal point is finite means limited, तो फिर उसे क्या कहेंगे, मीन्स जो कंप्लीट डिवाइड हो जाता है, ठीक है, जिसका एंड पे आंसर क्या आ जाता है, ज़ीरो, इसे क्या कहते हैं, टर्मिनेटिंग डेसिमल, ठीक है। अब देखिए, अब आप एक्सरसाइज पर मूव करें, आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, express the following, second question, express the following rational numbers into terminating decimal. First question क्या है, टू बाई हंड्रेड। अब देखिए आप क्या करेंगे, टू बाई हंड्रेड आप सॉल्यूशन लिखेंगे। आप ये टू है, ऊपर क्या लिखे, क्या वैल्यू है टू, आप इस टू को डिवीजन बॉक्स के अंदर लिख लेंगे, ये हंड्रेड को डिवीजन बॉक्स के बाहर लिख लेंगे, ठीक है। अब देखें ये टू हंड्रेड के टेबल में टू नहीं आता, ठीक है। अब आप क्या लगाएंगे, ज़ीरो पॉइंट लिखेंगे और इस पॉइंट की जगह हम थ्री ज़ीरो ऐड कर सकते हैं। आप इस पॉइंट की जगह पहले फर्स्ट एक ज़ीरो लगाएंगे, ठीक है। अब ये क्या बन गया, ट्वेंटी। अब देखिए अब ये हंड्रेड के टेबल में ट्वेंटी नहीं आता, मुझे एक और ज़ीरो यहाँ पे आगे इसके लगाना पड़ेगा। अब मैं पॉइंट के फ़ौरन बाद एक और ज़ीरो दो ज़ीरो इकट्ठे लगा रही हूँ, इसलिए मैं पॉइंट के बाद भी एक ज़ीरो ऐड करूँगी, ठीक है। अब देखिए मैंने यहाँ पे दो ज़ीरो इकट्ठे लगाए ना, ये पहले तो टू था, अब एक पॉइंट लगाया मैंने, उसकी जगह यहाँ पे एक ज़ीरो लगा लिया। अब मुझे पॉइंट के फ़ौरन बाद एक और यहाँ पे दो ज़ीरो इकट्ठे चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे एक और ज़ीरो ऐड करूँगी, यहाँ पे भी नीचे ज़ीरो लगा लूँगी, तो क्या बनेगा, हंड्रेड टू ज़ार टू हंड्रेड। ये देखिए अब ये कंप्लीट डिवाइड हो गया, डेसिमल पॉइंट के बाद लिमिटेड नंबर्स हैं, तो ये क्या हो जाएगा, टर्मिनेटिंग डेसिमल है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखें क्या है, ट्वेंटी सेवन बाई फिफ्टी। आप वही ट्वेंटी सेवन को अंदर रखेंगे, फिफ्टी को आप डिवीजन बॉक्स के बाहर रख देंगे, ठीक है। ये फिफ्टी सेवन फिफ्टी है और ये ट्वेंटी सेवन है, तो फिफ्टी के टेबल में ट्वेंटी सेवन नहीं आता। आप क्या करेंगे, ज़ीरो पॉइंट लगाएंगे और एक ज़ीरो ऐड कर देंगे, ठीक है। फिर आप लिखेंगे फिफ्टी फाइव ज़ार टू फिफ्टी, ठीक है, माइनस करें, ज़ीरो में से ज़ीरो माइनस करेंगे ज़ीरो, सेवन में से फाइव माइनस करेंगे टू। अब देखें ये एक पॉइंट था, इसकी जगह आप तीन ज़ीरो ऐड कर सकते हैं, एक आपने यहाँ लगाया, अब ये ट्वेंटी बन गए।
अब इस फिफ्टी के टेबल में ट्वेंटी नहीं आता, इसलिए मैं एक और ज़ीरो यहाँ पे आगे ऐड कर दूंगी, ठीक है। फिफ्टीन फोर, फिफ्टी फोर ज़ार टू हंड्रेड, ठीक है। अब ये कंप्लीट डिवीजन हो गई है, it means ये टर्मिनेटिंग डेसिमल बन गया है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, zero point five four. Question third देखें, वो भी ऐसे ही है, थ्री बाई ट्वेंटी फाइव। आप ट्वेंटी फाइव को डिवीजन बॉक्स के बाहर लिखेंगे, थ्री को आप अंदर लिख लेंगे। अब ट्वेंटी फाइव के टेबल में ये थ्री नहीं आएगा, ठीक है, आप लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट और इसके साथ एक ज़ीरो ऐड कर देंगे, ठीक है। अब ये थर्टी वन बन गया, ट्वेंटी फाइव वन ज़ार ट्वेंटी फाइव। अब आप माइनस करेंगे, क्या बचेगा, फाइव। अब इस पॉइंट की जगह आप कितने ज़ीरो ऐड कर सकते हैं, थ्री। अब आप यहाँ पे एक ज़ीरो और ऐड कर देंगे, ट्वेंटी फाइव टू ज़ार फिफ्टी। बस ये टर्मिनेट हो गया, आंसर ख़त्म हो गया, ये कंप्लीट डिवीजन होगी, तो आंसर क्या आ गया, zero point one two. Next क्या है, थर्टी वन बाई फिफ्टी, वो भी सेम ऐसे ही है, फिफ्टी आप डिवीजन बॉक्स के बाहर लिखेंगे, ऊपर जो वैल्यू होती है वो आप हमेशा डिवीजन बॉक्स के अंदर लिखेंगे। अंदर क्या बच गया यहाँ पे आपके पास, थर्टी वन। अब देखिए फिफ्टी के टेबल में थर्टी वन नहीं आता, आप क्या करेंगे, ज़ीरो पॉइंट ऐड करेंगे और यहाँ पे एक ज़ीरो लगा देंगे, ठीक है। फिफ्टी सिक्स आर थ्री हंड्रेड, ठीक है। अब ये थ्री हंड्रेड टेन बन गया था ना, क्योंकि मैंने पॉइंट ऐड करके ज़ीरो लगाया था। Fifty six are three hundred, then आप माइनस करेंगे, ये ज़ीरो ज़ीरो वन में से ज़ीरो माइनस करेंगे वन, अब पॉइंट की जगह पे एक और ज़ीरो ऐड कर देंगे, फिफ्टी टू ज़ार हंड्रेड, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, zero point six two. Next देखें आपके पास क्या है, फाइव बाई थाउजेंड। आप सोल्यूशन लिखेंगे, फाइव को डिवीजन बॉक्स के अंदर लिखेंगे, थाउजेंड डिवीजन बॉक्स के बाहर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए थाउजेंड के टेबल में ये फाइव नहीं डिवाइड होता, आप क्या लगाएंगे, जीरो पॉइंट लगाएंगे, एक जीरो आप इसके साथ ऐड कर देंगे, ठीक है। अब देखिए ये बाहर थाउजेंड है, ये फिफ्टी है, अभी भी ये कंप्लीट नहीं हो, नहीं मतलब इस पे डिवाइड हो रहा, ठीक है। मीन्स अभी मुझे यहाँ पे और ज़ीरो ऐड करने हैं, तो मैं क्या करूँगी, अब पॉइंट के मुझे दो ज़ीरो इकट्ठे ऐड करने हैं, इसलिए मैं यहाँ पे पॉइंट के बाद भी एक ज़ीरो ऐड करूँगी और यहाँ पे फिफ्टी के आगे भी एक ज़ीरो ऐड करके इसे क्या बना दूंगी, फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब भी देखें ये थाउजेंड है, ये फाइव हंड्रेड है, ये डिवाइड नहीं होता, मुझे एक और ज़ीरो इसके आगे ऐड करना पड़ेगा, तो मैं क्या करूँगी, एक ज़ीरो है यहाँ पे ऊपर भी ऐड करूँगी और इसी तरह से मैं एक ज़ीरो यहाँ पे नीचे भी ऐड कर दूंगी, ठीक है। जब आपको टू टू थ्री ज़ीरो जो है वो इकट्ठे ऐड करने होंगे तो आपको आंसर में भी ज़ीरो ऐड करने पड़ेंगे। तो आप क्या लिखेंगे, थाउजेंड, अब देखें ये फाइव थाउजेंड बन गया, थाउजेंड फाइव ज़ार फाइव थाउजेंड, ये कंप्लीट डिवाइड हो गया। It means इसका आंसर क्या आ जाएगा, zero point double zero five. Next देखिए क्वेश्चन क्या है, ट्वेंटी बाई एट। अब आप ट्वेंटी डिवीजन बॉक्स के अंदर लिखेंगे, एट डिवीजन बॉक्स के बाहर, जो वैल्यू ऊपर होगी वो आप हमेशा डिवीजन बॉक्स के अंदर लिखेंगे। अब देखिए एट के टेबल में ट्वेंटी से कम, ट्वेंटी तो नहीं आता, लेकिन ट्वेंटी से लेस नंबर तो आ जाता है ना, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, ये सिक्सटीन हो गया। अब ट्वेंटी में से सिक्सटीन माइनस करो, क्या बचेगा यहाँ पे, फोर। अब एट के टेबल में फोर नहीं आता, अब मैं यहाँ पे पॉइंट ऐड करूंगी, ठीक है। तो आप पॉइंट सेंटर में ऐड करेंगे, अब पॉइंट की जगह आप क्या लगा सकते हैं, जीरो ऐड कर सकते हैं इसके आगे, तो ये क्या बन जाएगा, फोर से ये क्या बन जाएगा, जीरो ऐड करेंगे तो फोर्टी, एट फाइव ज़ा फोर्टी, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, टू पॉइंट फाइव, ठीक है।
अब आपका होम टास्क क्या है कि आपने एक्सरसाइज 3.2 इसका ये जो क्वेश्चन नंबर टू है, इसके कितने पार्ट्स हैं? वन टू नाइन ठीक है? ये नाइन पार्ट्स आपने अपनी नोटबुक पे कंप्लीट करने हैं। Have a nice day.